नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोक स्वागत है आप सभी का आप सभी के चैनल आलोक्स ब्लाग पर दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो में मैं बिंटर के खुबसूरत फ्लावरिंग प्लांट नेमेसिया के बारे में बात करने वाला हूँ तो आप लोग मेरे साथ इस वीडियो में लास तक बने रहिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंटर और सेर भी जरूर कीजिएगा साथी साथ बोध ओस चो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए जिसे मेरे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे दोस्तों अगर बात करें इस ताइम पे मेरे गार्डेन में नेमेशिया के फ्लावरिंग की तो आप लोग तो देखी रहे होंगे किस तरीके से इस समय मेरे गार्डेन में जो नेमेशिया के फ्लावर्स हैं वो फुल ब्लॉविंग पर है ऐसा लगता है इनको देखने के बाद जैसे किसी ने जो है वो जमीन पर रंग भी खेर दिया हो और वो कलस जो है आपकी आखों को ऐसे बाद लेंगे कि आप जो है इनको देखने से एक टक देखते ही रह जाएंगे दोस्तो नेमेशिया की अगर बात की जाएं तो यह बहुत इजी टो ग्रोइंग प्लांट है अगर आप गार्डनिंग में बिगनर हैं तो आप बिंटर में बिंटर फ्लावरिंग प्लांट में आप इस प्लांट को अपने गार्डन में जरूर सामिल कीजिए दोस्तो इस plant को seeds से बहुत आसानी से grow किया जा सकता है मैंने भी अपने इन plants को seeds से ही grow किया था मैंने कुछ online seeds मगाए थे और उन online seeds से इन plants को grow किया था काफी ज़्यादा numbers में मेरे पास ये plants grow हो गये थे इसलिए मैंने maximum plants को ground पर लगाया लगभक 7-8 हिंज की difference पर मैंने इन plants को लगाया हुआ था distance पर लेकिन अब देखने पर ऐसा लगता है कि जैसे इनको एक ही साथ लगा दिया था मैंने बिल्कुल नजदीक नजदीक लेकिन दोस्तो ऐसा बिल्कुल नहीं है मैंने अपने इन plants को 7-8 हिंज की difference पर लगाया था लेकिन जब इनकी growth हुई तो इनमें नीचे से इतनी ज़्यादा branches निकल के आई कि ये आपस में बिल्कुल ऐसे मिल गए कि ऐसा लगता है कि जैसे एक ही plants में अलग-अलग तरह के flower आये हुए है लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है मैंने अलग-अलग plants जो है वो 7-8 हिंज की distance पर लगाये थे इनकी growth बहुत अच्छी हुई और growth अच्छी होने के बाद ये आपस में बिल्कुल मिल से गए आप देख रहे होंगे कि इनको दूर से देखने पर बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे किसी ने जो है वो colors को भिखेर दिया हो दोस्तों आपके निमेसिया के जो plant होते हैं ये ground cover के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं मैंने इनको ground पर pot में और साथी साथ कुछ टोकरी वगेरा में जहां कहीं भी मुझे जगे मिली मैंने वहाँ पर इनको लगा दिया और उसके बाद इनमें growth बहुत ही अच्छी होई और इस टाइम पर जो flowering हो रही है मेरा ये winter का सबसे favorite plant बन चुका है और मुझे ये बहुत प्यारा लगता है दोस्तों अब बात करते हैं नेमेसिया plant को grow कैसे किया जाए दोस्तों मैंने आपको बताया कि मैंने अपने इन plants को जो है वो seeds से ही grow किया था आप इनको September से October में अगर आप इनके seeds को लाकर अगर आप grow कर लेते हैं उसके बात जो है आप November में इनकी reporting कर दीजिए reporting करते समय अगर आप इनको ground पर लगाना चाहते हैं तो फिर तो जो है आपको इनमें सिर्फ जो है वो cow dung compost या फिर वर्मी compost देकर लगा देना चाहिए लेकिन अगर आप इनको pot में लगाना चाहते हैं तो आप इनके लिए जो भी pot mix तयार कीजिए वो bell drain तो होई लेकिन उसके साथ साथ जो है इनमें कुछ ऐसा भी डालिए कि जिससे pot में regularly जो है वो थोड़ा बहुत moisture बना रहे क्योंकि आपके इन plants को moisture बहुत ही पसंद होता है जैसे ही pot का moisture खतम होने लगता है इनकी पत्यां बिल्कुल सूख के लटक सी जाती है ऐसा लगता है कि अब plants आपका बिल्कुल मरने ही वाला है इसके लिए जब भी आप pot mix तयार कीजिए तो आप 30% river sand, 30% normal garden soil, 30% vermic compost या cow dung compost के साथ आप उसमें 10% जो है cocopete जरूर mix कीजिए जिससे जो है आपके plants में जो है प्लांटर में जो है वो नमी regularly बनी रहे और आपका ये plant जो है वो खराबना हो दोस्तों अगर बात की जाए sunlight की तो आपके इस plant को sunlight बहुत ही पसंद होती है आप इनको अपने garden के उसी हिस्से में लगाईए जहाँ पर इनको regularly sunlight मिलती रहे क्योंकि अगर वैसे तो अगर 3-4 घंटे की sunlight भी इनको मिलती है तब भी इनकी flowering अच्छी होती है मैं भी आपको दिखाऊंगा किस तरीके से मैंने coleus के साथ इनको जो है pot में लगाया हुआ है और मैंने अपने उस pot को जो है वो अपने garden के उस इस्से में रखा है जहाँ पर maximum 4-5 घंटे की sunlight आती है तो दोस्तों 4-5 घंटे की sunlight में भी ये flowering करेंगे हाला कि अगर आपको ज़्यादा numbers में flowers चाहिए ज़्यादा growth चाहिए तो आपको इनको regular sunlight area में ही लगाये दोस्तों आप बात कर लेते हैं watering की दोस्तों आपके इस plant को जो है watering बहुत पसंद है इनको moisture बहुत ही अच्छा लगता है तो आप इन में जो है regularly जो है ये देखते रहिए कि आपके pot का moisture जो है वो बिल्कुल खतम ना होने पाए आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से जो है ये बिल्कुल देखने में इनके flowers dog flowers के जैसे या फिर तितनियों के जैसे लग रहे हैं और मेरे कुछ plants में जो है वो सीट भी बनने लगे है और मैंने इनके सीट को जो है एक पॉलिठीट में जो है वो इकठा करना शुरू कर दिया है और जैसे सीट बनते रहेंगे मैं इनको निकालता जाओंगा आपको अगर इनके seat को collect करना है तो आपको बहुत ध्यान से seat को collect करना होगा क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि इनके seat pot होते हैं वो कुछ time के बाद खुद ही खुलना सुरू हो जाते हैं और seats जो है वो निकल कर बिखर जाएंगे आप देख रहे होंगे इनके seats कितने जादा बारीक बारीक हैं इस वज़ा से इनके collection में भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा यह आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से मैंने सबजियों की टोकरियों में भी इनको लगा दिया है और वहाँ पर भी इनमें बहुत ही अच्छी ग्रोध देखने को मिल रही है और यह red color और white color का जो ही एक combination है यह तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खोबसूरत लगता है बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों यह वो नेमेशिया के plants हैं जिनको मैंने Coleus के pot में जो है वो लगा दिया था मैंने किनारे थोड़ी सी ऐसे उंगली से मिट्टी को हटा कर और इनके एक-एक plant को जो है वो लगाया था और आप इस टाइम पर देख रहे होंगे कि Coleus की भी ग्रोध अच्छी हो रही है और उनके साथ साथ निमेशिया की ये plants भी जो है कितने जाथा खुपसूरक फ्लावरी कर रहे है और दोस्तों होता है क्या कि ये मेरे garden का वो हिस्ता है जहां पर इनको maximum से 4-5 गंटे की sunlight मिल पाती है उसके बाद sunlight भी मिलती लेकिन उस normal sunlight में भी इनकी ग्रोध अच्छी होई है और इनमें flowering भी अच्छी हो रही है तो दोस्तों अगर आप भी plants के सौकीन है gardening आपका पैसन है तो आप next season जो है इस winter flowering plant को अपने garden में लाकर जरूर एड कीजिये क्योंकि ये काफी easy to growing है और काफी ज़्यादा numbers में इनमें जो flower आते हैं ये आपकी garden की खुबसूरती को लगतार बढ़ाते रहते हैं तो दोस्तों ऐसी ही किसी नई वीडियो नई update के साथ मिलते हैं next वीडियो में तक तक के लिए bye bye